हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने study channel Go to Success में। आज इस वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे ईवीएस का नेक्स्ट पार्ट। ये हमारा ऑनगोइंग पार्ट रहेगा। इसमें आपको कंप्लीट ईवीएस का कोर्स करवाया जाएगा with previous year question papers with full explanation. तो आज हम कंटिन्यू करेंगे यहाँ पर प्लांट्स के बारे में। इससे पहले हमने फर्स्ट वीडियो में बात की थी एनवायरनमेंट के बारे में कि एनवायरनमेंट क्या है। अगर आपने प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो बेसिक से ईवीएस सब्जेक्ट के ऊपर कमांड बनाने के लिए आप प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, जो कि आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, जिससे कि आपकी जो बेसिक से जो भी हम यहाँ पर कंसेप्ट लेते जाएंगे वो आप सभी के लिए हेल्पफुल हों। अब हम बात करते हैं आज के टॉपिक के बारे में, दैट इज़ द प्लांट्स। अब ये प्लांट्स क्या हैं हम सभी को पता है। जो भी हमें ग्रीन कलर के देखने को मिले, चाहे वो प्लांट्स हों, चाहे वो ट्रीज़ हों, चाहे वो शर्ब्स या फिर हर्ब्स, जो भी हमें ग्रीन कलर के लीव्स के थ्रू देखने को मिलते हैं ऑर्गेनिजम्स, उन्हें हम प्लांट्स का नाम देते हैं। जिस तरह से यहाँ पर दिया गया है, plants are multi cellular living organisms. ये जो पौधे होते हैं, ये जो प्लांट्स होते हैं, ये मल्टी सेल्यूलर लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं। मतलब कि ये एक कोशिकीय ना होकर मल्टी सेल से बने होते हैं, जिन्हें हम प्लांट्स का नाम देते हैं, और ये लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, ये सांस लेते हैं। इसके साथ ही किंगडम प्लांटी से बिलोंग करते हैं, ऑब्वियस सी बात है। They can live on land and in water. अब ये जो प्लांट्स हैं, ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ ज़मीन के ऊपर ही ग्रो करते हैं। हमें पता है कि पानी में भी हमें कुछ ऐसे प्लांट्स की स्पीसीज देखने को मिलती हैं जो कि पानी में ग्रो करती हैं। तो इस तरह से प्लांट्स पानी और लैंड इन दोनों के ऊपर ही ग्रो कर सकते हैं। अब इसके बाद बात आती है कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में जिससे कि क्वेश्चंस बनते हैं, that is the parts of plants. Plants क्या हैं हमें पता है, जो भी ग्रीन कलर के मोस्टली हमें देखने को मिले उन्हें हम प्लांट्स का नाम देते हैं। लेकिन ये जो प्लांट्स हैं ये इसमें दो सिस्टम होते हैं। कौन-कौन से? एक तो हो गया रूट सिस्टम, जो कि हमें अंडरग्राउंड देखने को मिलता है, जिसे हम जड़ तंत्र के नाम से जानते हैं। इसके बाद बात आती है शूट सिस्टम के बारे में, जो कि हमें एबव द ग्राउंड देखने को मिलेगा, उसे हम शूट सिस्टम में कंक्लूड करते हैं। तो इस तरह से कोई भी प्लांट है उसे दो हिस्सों में डिवाइड किया है, जैसे जो अंडरग्राउंड होगा, जो कि रूट्स होती हैं, इन्हें हम रूट सिस्टम में कंक्लूड करेंगे। इसके बाद जो अपर का पार्ट होता है, जो विजिबल होता है हमारी नेक्ड आई से, जिसे हम देख सकते हैं, उसे हम शूट सिस्टम में कंक्लूड करेंगे। तो इस तरह से प्लांट्स में दो सिस्टम है, पहला हो गया रूट, दूसरा हो गया शूट। आज के इस सेशन में हम सिर्फ बात करेंगे रूट सिस्टम के बारे में। शूट सिस्टम के बारे में आने वाले नेक्स्ट वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे इन्हें, और साथ में इनसे जो भी क्वेश्चंस बनते हैं वो साथ के साथ जो भी हमारा टॉपिक कंप्लीट होता जाएगा, इनके जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्वेश्चंस बने हैं वो भी हम साथ में ही सॉल्व करेंगे।
तो बात करते हैं रूट्स के बारे में। Root is the underground part of the plant body. अब ये रूट क्या है? किसी भी प्लांट के अंडरग्राउंड पार्ट जो होता है उसे हम रूट का नाम देते हैं। बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है, अभी आपको बताया, जैसे हम यहाँ पर देख सकते हैं। It grows towards the force of gravity. अब ये जो रूट्स होती हैं, जो जड़ तंत्र होता है, ये हमेशा फोर्स ऑफ ग्रेविटी के थ्रू ही नीचे की तरफ जाता है, जिसे हम ग्रेविटेशनल फोर्स के नाम से जानते हैं, जो कि हमेशा ग्राउंड लेवल के नीचे की तरफ आएगा। हम देख सकते हैं कि रूट्स हमेशा नीचे की तरफ ही क्यों आती हैं, क्योंकि वहाँ पर फोर्स ऑफ ग्रेविटी काम करती है। ठीक है, it fixes the plant within the soil and absorbs water and mineral nutrients from the soil. अब ये जो रूट्स हैं, इनका क्या काम हो सकता है? ये किसी भी प्लांट को सॉइल में फिक्स करने का काम करती हैं। अगर रूट्स नहीं होंगी तो कोई भी प्लांट, चाहे वो कितना ही लंबा क्यों ना हो, वो कभी भी वहाँ पर इरेक्ट होकर खड़ा नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता है? क्योंकि ये जो रूट्स हैं ये सॉइल को पकड़ने का काम करती हैं, उसे जकड़ने का काम करती हैं, जिससे कि कोई भी जो प्लांट्स है वो काफ़ी ईजिली वहाँ पर खड़ा रह सके। इसके साथ अब ये जो रूट्स हैं ये क्या करती हैं? पानी और जो भी इम्पोर्टेंट मिनरल न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि सॉइल में पाए जाते हैं, सॉइल से इन्हें लेने का काम करती हैं, इन्हें एब्जॉर्ब करने का काम करती हैं। इसके अलावा it stores excess food. कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनकी रूट्स में एक्सेस फूड को स्टोर किया जाता है। जनरली हम ये नहीं बोलेंगे कि हर किसी प्लांट्स की रूट्स में फूड को स्टोर किया जाएगा, नहीं, कुछ ही ऐसे होते हैं जैसे कि अगर हम बात करें कैरेट हो गया, रेडिश हो गया, टर्निप हो गया, ये सब क्या हैं? ये सभी रूट्स हैं, लेकिन रूट्स की मॉडिफिकेशन है जो कि फूड को स्टोर करने का काम करती हैं। तो इस तरह से रूट्स के फंक्शन की अगर हम बात करना चाहें, फंक्शंस तो इनके काफ़ी ज़्यादा आ जाते हैं जो कि अनकाउंटेबल हैं, लेकिन हमें उतने ही यहाँ पर देखने हैं जिससे कि हमारे जो क्वेश्चंस बन सके, जो कि हमारे एग्जाम के लिए हेल्पफुल हों। आगे देख सकते हैं। अब अगर रूट्स के फंक्शन के बारे में बात करें, जैसे कि यहाँ पर दिया गया है roots hold a plant firmly to the soil, बिल्कुल सही। कोई भी जो रूट्स हैं वो प्लांट को पकड़ने का काम करती हैं, उसे खड़ा रखने में काम करती हैं। इसके बाद roots absorb water and minerals the soil and pass them to the plant. अब ये जो रूट्स हैं ये क्या करती हैं? वाटर और मिनरल को से लेने का काम करती हैं और पूरे प्लांट में पहुंचाने का काम करती हैं। मतलब कि इन्होंने पानी और मिनरल्स को तो सॉइल से ले लिया, इसके बाद क्या करती हैं? ट्रांसपोर्टेशन का काम करती हैं। जो भी हमारा एंटायर प्लांट होगा, चाहे फ्लावर्स होंगे, चाहे लीव्स होंगे, चाहे चाहे बड होगी, चाहे वुड होगी, कोई भी जो ब्रांचेस वगैरह हैं वहाँ तक पानी और मिनरल्स को पहुँचाने का काम भी रूट्स के द्वारा ही होगा। पहले ये एब्जॉर्ब करेंगे, फिर with the help of xylem इन्हें पूरे प्लांट तक पहुंचाया जाता है। इसके बाद some roots store food for the plant. अभी आपको प्रीवियस स्लाइड में ही बताया है कि कुछ ही ऐसे प्लांट्स हैं जिनकी रूट्स जो हैं वो फूड को स्टोर करने का काम करती हैं। कौन-कौन सी रूट्स हो सकती हैं, वो कौन से प्लांट्स में देखने को मिलती हैं, जैसे कि कैरेट हो गया, स्वीट पोटैटोस हो गए, रेडिश हो गया, वीट रूट हो गया, जो कि फूड को स्टोर करते हैं। इसके अलावा ये एडिबल भी होते हैं, मतलब कि इन्हें हम खा भी सकते हैं। तो इस तरह से रूट्स के हमने फंक्शन देखे, कहाँ पर ये पाई जाती हैं, इससे ये बनी होती हैं, क्या इनके ना होने से प्लांट को क्या डिसएडवांटेजेस देखने को मिलती हैं। ऑब्वियस सी बात है, अगर किसी भी प्लांट में रूट्स नहीं होंगी तो कोई भी जो प्लांट है वो सर्वाइव नहीं कर सकता है, क्योंकि रूट्स क्या करती हैं, उसको होल्ड करने का काम करती हैं, पानी और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करने का काम करती हैं। ठीक है, तो आज के इस सेशन में इतना ही, जिसमें हमने बात की है प्लांट्स के बारे में, प्लांट्स के रूट और शूट सिस्टम के बारे में बात की है और रूट्स के बारे में डिस्कस किया है हमने काफ़ी डिटेल में। इसके साथ जो भी अभी तक प्रीवियस ईयर Exams में क्वेश्चंस बनते हैं इस टॉपिक से, ये भी हम कंटिन्यू करेंगे, लेकिन पहले शूट सिस्टम को कंप्लीट करने के बाद, जिससे कि जो प्लांट का हमारा टॉपिक है जैसे ही ये कंप्लीट होगा, इससे रिलेटेड हम सभी क्वेश्चंस यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल हो। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और इसके साथ अगर हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि जब भी हम यहाँ पर स्टडी से रिलेटेड कोई भी वीडियो लेकर आएँ या फिर कोई भी डाउट क्लियरिंग सेशन लेकर आएँ, आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। So thank you so much for watching the video.